वेल्कम बैक अबरिवन आज की वीडियों डिसक्रिप्शन करेंगे फंजाय की रिप्रडक्शन के बारे में कैसे इसके अंदर किनकिन मेथड्स के दुरू रिप्रडक्शन होती है लास्ट वीडियों इम फंजाय के एक जन्रल अक्रेक्स्टिक फीचर्स के बारे में डिसक्स कर चुके हैं उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा वहां से वीडियो देख सकते हैं अगर वीडियो हैलफू लगती है तो लाइक कीजिए शेर कीजिए पने फ्रेंड्स के साथ एंड चैनल को सब्सक्राइब करें तो अगर हम बात करें यहां पर फंज दीव रिपर्डच्षण जिसको का एक परजिननगा इस विदेटी टीवी प्रडक्षण के अंदर फर्दर पंच होते हैं जिह हैं जिके घ्रीटीव रिप्रडच्छन को थी ज जिसको बोहतें मिखंड तक उताइब चाह्पा इसे जाहां उघ्ग्मेंटेशन केदर चोटे चोटे टुकडों के अंदर चोटे-चोटे पीसीज के अंदर री ब्रेक हो जाएंगे and each piece में लेटर ग्रो इंटू नू माइसीलियम यहर एक पीस क्या करेगा ग्रो करेगा एक नए और माइसीलियम के तो इस वे में इस धुक्स एंदर फ्रागमेंटेशन के थू रिप ciert या फिर वेजिकेटिव रिप्रड़क्शन होती है इसको बाइनरी फीजन भी बहुते हैं यानि दो के अंदर डिवाइड हो जाएगा हम भी सैल डिवाइड इंटू डॉटर सैल डिवाइड होके बनता है डॉटर सैल बनाता है क्योंकि साइज में थोड़ी सी पेरेंट सैल से डिवाइड करेगी एंड डॉटर सैल बना देगी कैसे करेगी यह सेपरेट होती है कॉंस्ट्रिक्शन और प्रांस्वर्स वोज के थो थार्ड़ इस दा बडिंग जिसको मुकूलन बोलती है बडिंग के अंदर क्या होगा बड्स फोर्म होगी जैसे कि इस्ट होती है इसके डॉटर बड अगेन क्या होगा जो पेरेंट होगा उससे जो बड बनेगी उसको डॉटर बड बोला जाता है डॉटर बड अपियर्स फॉम पेरेंट सैल से अपियर होगी आफ्टर गेटिंग दर नॉर्मल साइज अभी पेरेंट से अपियर हुए है यह चोटे साइज की हो पेरेंट की साइज की हुई यानि नॉर्मल साइज की हुई वहां से ब्रेक हो गई इसके इलावा अगर बड़ फेस टू सेपरेट अलग ना हो ठीक सेपरेट ना हो पेरेंट से दिन क्या होगा आफ्टर रिपिटेड बड़िंग बहुत सारी बड़िंग डिविजियंस के बा बोलते हैं जो कि इस्ट के अंदर कॉमनली देखने को मिलता है फॉर्थ होनीज दा ओईडिया ओईडिया जो होते हैं रांग्टेड और ओवल स्ट्रक्चर होते हैं इनकी वहल की से थी होती है हाल फी अंडर बोस्ता मेंटेशन और प्रडूस इस वाइक सेल्स कार्ड ओई जो हाइफी हाँ हाइफी क्या करेंगे सेगमेंटेशन की अंडर जाएगे चोटे-चोटे-चोटे बनेंगे इंके टुकडो के बाद ये जो है ये ये स्लाइक सैल्ड्ड्स करेंगे मुद्स नेक्स्ट वॉन इजह क्लमाइडो स्पॉस यानिकी कि अंदर क् अब climatos pores are thick world ठीक है यह thin world थे यह कैसे है thick world है resting cell है अब एक बात अगर हम पहले भी आपने डिसकस किए कि जो resting world है वो किसके लिए आएगी उसके अंदर वो कुछ time के लिए rest पे होगा यानि कि जैसे कि कोई unfavorable condition आई तो उस पे क्या होगा वो अपने आपको protect करके रखेगा ज जैसे favorable condition आएगी वह वापी से germinate हो जाएगा तो यहां पर इनके around वोल जो है वो थिक हो जाती है ठीक है वोल कैसी हो जाती है ठीक हो जाती है जो भी resting cells होंगी resting sports होंगे उनकी वोल थिक होती है they are intercalary in position यह terminal नहीं होते हैं होते हैं इंटर कैलरी इंपोजिशन होते हैं बीच में होंगे इन फैवरेबल कंडिशन फॉर्म आन्यू माइसीलियम यहां बना लेगी तो यह होता है यहां पर क्लेमाइडो स्पोर्स के अंदर नेक्स्ट है जैमी जैमी जो है यह क्लेमेडो स्पोर्स से ही रिजैंबल करते हैं इनसे ही रिजैंबल करते हैं structure के अंदर लेकिन but not very durable and thick world यह ज्यादा durable नहीं होते हैं ज्यादा लंबे time तक यह थिक वोर्ड भी नहीं होते हैं तो यह फर्ख होता है यहां पर जैमी एंड कलमेडो स्पोर्स के अंदर नेक्स्ट इस डा स्क्लेरोटिया के अंदर क्या होगा अब धीज आर कंपेक्ट मास और सूडो पैरंकाइमेटिस माइसीलियम हमने देखा था सूडो पैरंकाइमेटस माइसीलियम के अंदर क्या था जो अहां पर हाइफ होंगे वह अपनी अडेंटिटी लूज कर देते हैं और वह आईसो डामेट्रिक साज के अंदर ट्रांसफोर्म हो जाते हैं तो यहां पर क्या होता है उसको यह बहुते सूडो पै करने के लिए यह कैसे बन जाते हैं सूडो पैरंकामेटस माइसीलियम फोर्म कर देते हैं और जैसे ही यहां पर फेवरबिल कंडिशन आएगी वापी से जर्मिनेट होके नया माइसीलियम फोर्म कर लेंगे और लास्ट वन इस दार राइजो मोर्फ जिसको तंतु जटा बो यह लेकिन यूजली यहां पर ऐसा नहीं कि दूसरी के पपर नहीं होती। कुछ और फशय बिंधर देखने को मिलते हैं। Adverse Conditions क्या होगी Unfavorable Conditions जब Unfavorable Conditions होगी उस टाइम पर यह बनेंगे यह क्या करेंगे अभी अपनी ग्रोथ को भीकुर स्टोब कर लेंगे जब यह बन जाएंगे Unfavorable या फिर Adverse Condition के टाइम पर यह ग्रोथ को Resume कर लेंगे वैं फैबरेबल Conditions अपियर जैसे फैबरेबल कंडिशन आएगी कंडिशन स्टेबल होगी इनवार्मेंट स्टेबल होगा उस टाइम पर यह क्या कर लेंगे ग्रोथ को Resume कर देंगे जैसे ही फैबरेबल कंडिशन अपियर होगी तो बेसिकली जो भी यहां पर स्पोर बनते हैं Unfavorable कंडिशन के अंदर वह क्या करते हैं यहां पर जैसे ही फैबरेबल कंडिशन आती है वह जर्मिनेट करेंगे एक नया माइसीलिम फोर्म कर देंगे तो इन डिफर्ट डिफर्ट मैथर्ट के थूव एजिटेटीव रिपरड़क्शन होती है फ्रेगमेंटेशन के थूव जिसके अंदर हाइफेस्स स्मॉल साइज़ेस के अंदर ब्रेक हो जाएंगे स्मॉल पीसीज के अंदर और ग्रो करके नया माइसीलिम बना लेंगे फीज़न क के अंदर यह डोटर सैल्स के अंदर डिवाइड होंगी कॉंस्टिक्शन एंड ट्रांसवर्स वो उसके तुरू बड़िंग के अंदर डोटर बड़ अपीर होंगी पेरेंट सैल्स से एंड जब नॉर्मल साइज से ग्रो हो जाएंगी तब वो क्या कर लेंगी वहां से ब्रेक ञाक वहां चैन उम्होंचे need massage के औ appeal को से वन वीऊ होते हैं उट्रुक्व और खिंड और गोनास्टक्टर में और ये की तीमें मॡें के होंते हैं थिक वोल्ड रेस्टिंग स्पोर्स होते हैं जैसे ही फेवरेबल कंडिशन आएगी अगें यह क्या हो जाएगे एक नया माइसीलियम फॉर्म कर देंगी जैम यह भी क्लमेटो स्पोर्स से मिलते जूलते होते हैं इसके बाद स्क्लेशिया के अंदर क्या होता है कॉंपेक्ट मास होते हैं यह सुडो पैरंकाइमेटस माइसीलियम के एंड यह फॉर्म होते हैं अनफेबरबल करडिशन के दूरिंग और राइजो मॉर्फ जो है यूजली बेसाइडो माइसीट्स के अंदर मिलते हैं यह स्ट्रक्चर होते हैं पैरनेटरेशन के लिए और यह क्या कर सकते हैं डॉर्मेट रहते हैं एड़वर्स कंडिशन के अंदर यह जो है प्रैस पर रहेंगे जैसे यह favorable condition आएगी, यह growth को resume कर लेंगे, जैसे favorable condition आई, again इनको सारी जो इनको required है, requirements है, वो मिलेंगी, and again यह क्या कर लेंगी, नया mycelium form कर देगी, यह नई fungi form कर देगी, तो यह different methods है, vegetative reproduction के, इसके बाद next one is the asexual reproduction, asexual reproduction के अंदर भी कुछ methods होते हैं, यहाँ पर, तो यहाँ पर सबसे first method है, spore formation का, ठीक है, spore formation के अंदर, जो spores होते हैं, ठीक है, spores usually unicellular होते हैं, ठीक है, usually unicellular होते हैं, लेकिन कई बार यह multi-cellular भी हो जाते हैं, thin world structures होते हैं, spherical in shape होते हैं, ठीक है, इनकी जो wall होती हो, thin wall होती है, they may be highlight or colored, ठीक है, transparent हो सकते हैं, या तो यह colored हो सकते हैं, they are produced endogenously, endogenously का meaning है, inside, ठीक है, अंदर की तरफी produce होंगे, in special sec-like asexual reproductive bodies, कुछ यहाँ पे asexual reproductive bodies होंगी, जो की, जो इसके अंदर present होंगी, उनके अंदर endogenously sports produce होंगे, and in special sec-like asexual reproductive bodies को springia बोलते हैं, इनको क्या बोलते हैं, springia बोलते हैं, इसके पाद sports जो हैं, यहाँ पे different different type के हो सकते हैं, यह juice sports हो सकते हैं, जिनको चलक बीजानू बोलते हैं, springio sports हो सकते हैं, uridio sports हो सकते हैं, tenuto sports हो सकते हैं, यह अंदर मिजाए हो सकता है यह सपोर्फोर्म और होता है । इसके इलावा यह यूनी सेललर होते हैं यह हाई लाइन और या फिर यह कलर हो सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के स्पोर्स जो है फंजाए के अंदर देखने को मिलते हैं इसके बाद सेके नहीं हाँ पर कॉनीडिया फोर्मेशन के अंदर क्या होगा जो यह स्पोरेंजिया था ठीके जो स्पोरेंजिया था स्पोरेंजिया जब डिटेंच हो जाएगा इसको कॉनीडिया बोलेंगे ठीक है डिटेंजिबल स्पोरेंजिया और कार्ड कॉनीडिया तो यह फॉर्म कर सकते हैं एसके बाद नेक्स है ओईडिया जो है लाइक हमने वेजिटेटिव रिप्रड़क्शन के अंदर रेखे थे वैसे ही इसके अंदर ओईडिया होते हैं हाइफ डिवाइड़ेड इंटू लार्ज सोठेंटि ठीक है चटे disp की इनदर डिवाइड हो जाते हैं बाई ट्रांस्वर्स वोल्स होनां की उनिके त्रू 2015-20 ताओक है बंचेए लाग लग ये अलग लग लग सेगमेंट्स यहां पे फ्रोंड़क् GUY पहूं जाएए and are produced in chains and may become free from one another and are card-oodus or ethosports بھی بولा जाता है अब यह क्या हो जाते हैं यह अलग-अलग free हो जाते हैं असे ठीक है? अब free होके या तो ही क्या कर सकते हैं एक chain के अंदर है सकते हैं यह simply chain के अंदर हлекे या तो ही free हो सकते हैं, free हो जाएंगे एक दुसरे से देंको ही क्या तो यह उते हैं कि इंधोन कला सफोर्स चाहरं यह थे अंदर और संता है और हम णिए फडूर्ड लंड किलर बागका यह कैसे होते हैं तो इसल्ड ही होते हैं next one is the picniospores. picniospores जो है यह produced, these are minute cornedia like spores. यह भी ऐसे होते हैं, cornedia like spores होते हैं, minute होते हैं, छोटे-छोटे होते हैं and produced in the flashed shape cavities. ठीक है, इनके अंदर फर्ग क्या होता है, यह flashed shape cavities होते हैं, उनके अंदर produced होते हैं and उनको बना जाता है, picnidia या फिर picnia, these are formed due to aggregation of cornedio force. cornedio force की aggregation हो जाएगे, cornedio force इकठे हो जाएगे and उनकी वज़े से यहाँ पर क्या produce होते हैं, picniospores produce होते हैं. तो यह different type के हमने देख लिए, यहाँ पर sport formation हो गई, इसके बाद cornedia formation हो गई, oidia बनते हैं, पर क्लमेटो-sports बनते हैं, picniospores बनते हैं, इसके बाद next is sexual reproduction के अंदर method होगा, ureo-sports, ureo-sports जो होते हैं, यह by nucleate होते हैं, दो nucleus होते हैं के अंदर and thick world sports होते हैं, दो nucleus वंगे and thick world sports होते हैं, next one is the tannu-to-sports, यह जो है highly thick world होते हैं, ठिक तो यह भी होते हैं, लेकिन यह और भी जदा thick world होते हैं, by cell होते हैं and हर एक cell जो है binucleated होते हैं, ठीक है, इसके अंदर भी by nucleate cell थी, यह by cell होते हैं, दो cell होगी और उसमें से हर एक nuclei क्या होगी, each cell binucleated होगी, हर एक cell क्या होगी, जिसके अंदर दो nuclei होगी, तो यह different methods थे, asexual reproduction की, next number third is the sexual reproduction, sexual reproduction के अंदर अब क्या होगा है हांपे, it involves the union of two compatible nuclei, जो दो compatible nuclei होगी, वो nuclei किसकी होगी है, गैमीट्स की, ठीक है, गैमीट्स की nuclei होगी, या फिर हम इनको बहुत सकते, sex cells की nuclei होगी, तो उन compatible nuclei के बीच में यहां पे उनके union होगा, उनका fusion होगा, गैमीट्स जो है, प्रडूस्ट इन unicellular sex organs जिनको gamitangia होला जाता है, ठीक है, यह जो gamीट्स है, ठीक है, गैमीट्स कीसके अंदर प्रडूस होगे, गैमीट्स प्रडूस होते हैं, unicellular sex organs जिनको gamitangia बोला जाता है, अब यह जो sexual reproduction ने तीन phases के अंदर होती है, तीन phases में plasmo gammy होता है, यहां पे karyo gammy होता है और meiosis होती है, plasmo gammy, plasma यह नहीं की यहां पे protoplasm का division होगा, next क्या होगा, यहां पे karyo gammy होगी, fusion होगा यहां पे actually, ठीके प्लाज्मो gammy, यहां बोटो प्रडूस जो है union होगा, karyo gammy के अंदर क्या होगा, karyon याननी की nucleus यहां पे क्या होगा, nucleus का fusion होगा, Then, क्या होगी? हाँ पे Myosis होगी Myosis क्या कर देगी? Again, उनको Haploid कर देगी जो Fusion होगा है तो ये तीन Method होते हैं and तीन Phaze होते हैं इन Phazes में पहले Plasmo Gammy आता है Plasmo Gammy जो है इसके अंदर Next क्या होगा? Plasmo Gammy के बाद Caliogammy आएगा अब ये जो Plasmo Gammy है लेट होती है इसके बाद बीयोसेव होती है ञो कि इनको जो कि यहां पेlor Bowl को रिडूस कर देगी तो प्लासमोकामी किया होगा कोसी स्थी घुटाब प्लास्थी उनहीं कि युटोप्लास्थ कि यहां प क्लॉस टूगेदे रही और तो यहां पर क्या होगा मिली प्रोटो प्लास जो है वो आएंगे एक साथ यह क्या कर लेंगे है प्लोट नुकलियाई को भी एक पास लेके आएंगे इसके बाद केरियोगैमी होगी के इंदर क्या होगा प्लाजमोगैमी इस फूलोगाई अब यहां पर क्या होगा प्लाजमोगैमी के बाद क्या होगा यहां पर क्या होगा प्लाजमोगैमी होगी इसके बाद क्या होता है सिंपलर फंजाय के इंदर Plasmo Gammy is immediately followed by Karyo Gammy Plasmo Gammy के बाद just बाद Karyo Gammy हो जाती है लेकिन complex fungi के अंदर delayed by some time कुछ time तक ये delay हो जाती है यहां पर क्या होता है complex fungi के अंदर Plasmo Gammy produced by nucleated cells क्योंकि Plasmo Gammy तो हो गई है Karyo Gammy नहीं हुई है तो Plasmo Gammy की स्टेज होगी वो क्या तरहेगी वो by nucleated cells जिनको dicarion बोलते है यह produce कर देगी जिनके दो nucleus होंगे वो stress produce कर देगी तो यह by nucleated यानि दो nucleus वाली cell stress produce कर देगी क्योंकि इसको अभी Karyo Gammy नहीं करनी है तो यह wait करेगी and उस time में क्या कर देगी by nucleated cell बना देगी इसके पाद generally क्या था जिसके प्लाज्मोगेमी थी फिर Karyo Gammy होई जिसके अंदर यहां पर die-carion या फिर syn-carion बना इसके बाद यह जो nuclei है वो आपस में fuse हो गई है पेर्स में आ गई है तो सिं-carion बोलेंगे इसको सिं मींस वो जूड़ी हुई है करियोन मींस नुकलियस इसके बाद क्या हुआ है सिं-carion की अंदर मियोसिस होगी जो की प्रडूस कर देगी है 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 क्या प्रडूस कर दे जहा है है happen ata कंडिशन इसके बाद ब्लाजम के वब कर देगी मियोसिस होगी की प्लाजम होई इस के पास आगए इसके पाद ग???? प्लाजमी में के प्लाजमाघयमि के बातो नुक्ञाइ के इमिजेटली केरियों बहुत हो सकती है कुछ के अंदर क्या होगा डिलेड होगी के अंदर शींकरियों जो कि निवीजन है जोकि इनको है और ढ़गे तरह तर्ड मियोसिस होगी जो कि डिप्लोइड कंडिशन को haploid 1 के अंदर convert कर देगी तो यह तीन phases होते हैं यहां पर sexual reproduction के अंदर इसके बाद next क्या होता है यहां पर if the gametes and gametangia gametangia क्या थे हैं यहां पर unicellular sex organs थे तो अगर gametes and gametangia morphologically identical है morphologically एक गुसरे से मिलते हैं तो इनको बोला जाता है isogametes and isogameteangia respectively aeisogametes gametangia और isogameteangia and अगा इनको बोला जाता ہے iso gametangia and अगर ध Earn के morphologically different morphologically then इनको बोला जाता है hedgehogametes or hedgehogametangia Hey हेटो gametangia, हेटो gametes how to da matters with greater than original and gametes ago metam burada admitamete इसके अम ने बोलिए की heterogamate होंगी लग-लग here neighbors, तो male and female dogamate होंगे, male gamate को यहां पे anthridium बोला जाता है, female gamate को यहां पे hugorryum बोला जैता है ठीक है तो यह होता है यहां पे sexual reproduction के अंदर सबसे first क्या होगा है यहां पे तिन phase होंगे plasma gamemis karyogam acem 건ico कर दीए प्लास्मो मदोडी प्लास्मोगे की अदर क्या होॉगा बेसिकली प्रोट प्लास्ड का फ्यूजन हो गाल्डॉ गाइड बना लेगी इसके बाद क्या होगा मियोसिस होगी मियोसिस के अंदर अगेन क्या हो जाएगा वह है प्रुटी संपिर जो है वह यहां पर यहां पर आइसो गैमीट भी हो सकते हैं एसो गैमिट अब है तो यह लिए फिमील और फिमेट इसके बाद यहां पर यह दुले हैं एक दूसरे के हाई है तो इसके अंदर कुछ मेंफड्स होते हैं इसके अंदर कुछ methods होते हैं उनको बोला जाता है methods of sexual reproduction तो अगर हम देखें यहां पर कौन-कौन से methods होगे sexual reproduction की basically यहां पर 5 method होते हैं जिसके अंदर gametic copulation होता है then gametangial contact, gametangial copulation and spermatization and somatogamate different different 5 methods होते हैं अगर यहां पर gametic copulation की बात करें यह fusion होता है naked gametes का जिसके अंदर one or both the gametes are motile जिसके दोनों एक या फिर दोनों क्या हो सकते हैं motile हो सकते हैं यहां पर यह 3 type ही होती है जाकर यह isogamy हो सकती है anisogamy and ugamy हो सकती है isogamy के अंदर क्या होगा iso means same होंगे हांपे fusing gametes are exactly alike in appearance and function function के अंदर activity के अंदर morphology के अंदर वो similar दिखेंगे हांपे and isogamy के अंदर fusion of dissimilar gametes ठीक है dissimilar gametes होंगे हांपे बहुत the gametes are motile and दोनों के दोनों gametes क्या होंगे motile होंगे third one is the ugamy fusion of male male क्या होगा है यहां पर micro gametes होगा जो कि छोटा होगा and यह small होगा flagelated and active होगा with the female जिसको mega gametes बोलेंगे large non motile and passive होगा तो यहां पर यह होता है ugamy के case में एक के हमें जोगाल होता है है तो इसका गामीटेंजेल कोपुलेशन यह जो गेमिटेंजिल contact कैसे यहां पर fusion हो रहा है इसके बात गामीटेंजील कोपुलेशन जो है जिसके लिए आइसोगेमिटेंजिया का पहले देखा था इसो घमीट के अंदर तो अगर इसको घमीट एंजिया को पूलते हैं इसको प्रमेट यहां पर क्या होता है यहां पर मेल घमीट फ्यूज करता है करेगा देखा फ्यूज साथ पूलते हैं यहां पर मेल नहीं होता है किन देखाएं चॉलते हैं यहां auf organ notify इंदर सेक्स और्गल फॉर्म नहीं होते हैं तो different type के method होते है इसके बाद sexual reproduction हो जाते है फ्यूजल हो जाता है इसके बाद fertilization जो होगी वह दो steps केंदर होती यहां पर एक plasma इस नेर्यान फ सब्सक्रणने चाहनिक और यूफिकि उपके अनगा टॉच्छन विशर्ण वीव जो झत्या χविए फिर मैं कतनी ग्रहवी थे सब्सक्राइब जालगा जाकंद गत्लाइब कर देगा słu बेदा कि यह वर्म कोई इस प्लाइब कर दे होंगे क्यों होंगे due to crossing over in meiosis क्योंकि यहां पर meiosis होगी जिसकी जैसे haploid spores बनेंगे तो यह मियोसिस की वज़े से मियोसिस के अंदर क्या होगे crossing over होगी तो crossing over की वज़े से genetically different बन जाएंगे जो भी parent था उससे and यह क्या करेंगे then germination करेंगे and mycelium form कर देंगे तो इस वे में यहां पर क्या होता है sexual reproduction होती है तो यहां तक हमने discuss कर लिए कैसे vasidative reproduction होती है इसके अंदर कैसे asexual reproduction होती है and कैसे sexual reproduction होती है तो different methods थे reproduction के इसके बाद हम discuss करेंगे classification and economic importance क्या होती है फंजाइटी तो इस वीडियो में इतना ही एंड अगर वीडियो helpful लगे तो लाइक कीजिए share कीजिए पने friends के साथ एन चैनल को subscribe कर लेजिए thank you so much